नमस्कार, MP Newcast में आप सभी का स्वागत है, मैं आपके साथ प्राचिन के शर्वानी, देज दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं MP Newcast पर, आईए आप खबरे विस्तार्ज और अने खेती संबंधी सामान रखा था, अचानक दिनांग 29 अगस्त 2020 की रातरी आग लग गए जिसकी जानकारे उनके बड़े भाई सुरेंदर का छीनी घर जा कर दी और पडोसियों ने भी, इससे अवगत कराया आग लग जाने से लकडी बल्ली ठार चल कर नीचे गिर गया और उसमें रखा भुसा, छे बोरी गेहूं, महवा, यूरिया, आदी जल गया घर के अंदर कम्रे में खुदे बोर में समर्सिलल नीचे गिर गया, आग लगने से करीब 50 हजार का नुकसान हो गया और उन्होंने बताया कि उन्हें गाउं के निवासी शिवकुमार काची, उन्होंने पिछले लड़ाई जगरे को मद्दे नजर रखते हुए, उनके यहां आग रख दी, जिससे कि सब कुछ जलकर खाक हो गया, इसके उन्होंने स्लीमनाबाद थाने में एफाई यार करा दी है, रवी कुमार खेती किसानी का काम करते हैं और उनके तीन बच्चे है उन्हें आग लगने से बहुत थानी हुई है, जिसके संबंद में उचित कारवाही चाहते हैं, MP योसकास सिसलीमनाबाद संबादाता प्रिया दूबे की रिपोर्ट क्या आग लगी थी फिर उनके बताने गए आप लोग, क्या नाम है आपका? अनिल कुमार अधिवास क्या नाम है आपका? ललिक कुमार कहां रहते हैं? यहीं चपरा में यह जो आग लग गई थी तो इसकी जानकारी आपको कैसे मिली? बगल में रहते हैं वो गुड़ू चा अच तरवे इन चाचा के पास गयी तो बताए जानकारी की आग लगी है फूर भी लगाते रहे तो सायद बंद ख़ूए थी तो फिर आपने आपने जा के उनको सूच को सूच ना दी क्या नाम है आपका गविकुमार हल्द कारते हैं ये जो आग लग इए तो इसके बारे में आपको क्या जानकारी मिली कैसे लगई बताई तो कैसे लग गई इसका कुछ पता चल पाया लई चल पाया तो इसकी आपने एफ आपको किसकी उपर शक है आपको कैसे तो मतलब कुछ आप लोग की आप सी रंजेश है कुछ लड़ाई जगड़ा हुआ था क्या लेड ने हां सकड़बा दिया था तो इसकी वाद हम उसको पानी बन कर दिये थी अच्छा तो इसकायद किया हमारी हमीटर की तो हमारा बिल सव रुपया था था बारास रुपय प्रवाद किछले मैंने फिर मीटर लगाई कितना नुकसान हो गया है आपका पचासाग हजार करना हो गया है क्या क्या समान रखा था यहां खातु रखेती जी और यहीं रखा था और पंपंप रखेते मगव रखेते तो तारा कुछ जलके नस्ठ हो गया है थेसर के डोई कितिये स्टार्टर सूपव बसा कुछ रखा है यहीं पर अबोर भी वहीं अंदर है अबोर है समर्चला हो सब उसी में गर गया अच्छा